आज आज हमारा इंगले सीखने का पहला दिन है और ये जो इंगलिश है ये बेसिकली मैं बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहा हूँ ये सिर्फ उन स्टूरेंट्स के लिए नहीं है कि जो थोड़ा बहुत पहले से जानते हैं बलके स्टार्ट में जो है ये उन लोगों के लिए होगा शायद आप में से जो आलड़ी इंगलिश को जानते हैं वो शायद स्टार्ट में थोड़ा बोर होंगे लेकिन इंशाला उमीद करता हूँ कि आप लोग आगे की क्लासिस को इंज्वाइ करेंगे किसी भी लेंग्विज को सीखने के लिए सबसे पहले चार में स्टेप्स होते हैं अब वो चार में स्टेप्स क्या है फोस्टेप्स फोर लर्णिग इंग्लिश जो सबसे पहला में स्टेप्स है वो है लैटर्स यानि के इंग्लिश को सीखने के लिए जो सबसे पहली ज़रूरी चीज है वो है लैटर्स उर्दू में हम इसको कहते हैं हरूफ, यनिके ABC, अगर आप English सीखना चाहते हैं, तो सबसे पहला जो इसका step होगा, वो ABC है, अगर आपको ABC आती है, तो आप इसके दूसरे step की तरफ चाह पाएंगे, और इसका दूसरा step है, words, words mean, अलफास, अब जब ये लैटर आते होंगे, त हरूफ मिलेंगे, तो उससे आगे अलफास बनेंगे, अब अलफास मिलेंगे तो इसका तीसरा step बनेंगा, यनिके words मिलेंगे तो इसका तीसरा step बनेंगा, जो कह है sentence, अब sentence बेसे के लिए क्या है, जुम्ला, अब जुम्ला बेसे के लिए क्या होता है, कि मुहतलिफ अलफास को जो है हम एक तरतीब में लिखके एक जुमले की शकल देते हैं तो सबसे पहला step lattice lattice के बाद words words के बाद sentence और जब sentence सीख जाएंगे तो चोथा step जनम लेगा या चोथा step हो पाएगा और वो है speech और paragraph अब जैसे के मिसाल के तोर पे अब lattice है तो lattice mean A, B, C तो हम ये Z तक जाएंगे ठीक हैं अब ABC आती होगी तो हम words बना पाएंगे for example जैसे के एक word है cat अब first करें के हमें ABC आती नहीं है तो हम इसको कैसे पढ़ सकते हैं ये कैसे हम समझ पाएंगे कि ये क्या लिखा रहा है same like that there is one more word table T, A, B, L, E अब देखें कि अगर हमें spell ही नहीं आते हैं तो हम इससे ये कैसे लफ़ बना सकते हैं इसी तरह से जब ABC आती होगी तो हम words बना पाएंगे जब words आते होँगे तो वो जुमले की शकर इहत्यार करेंगे मिसाल के तोर पे हमारे पास एक जुमला है अब ये चार words मिले तो तब जाके एक sentence बना एक जुमला बना तो आब इसको जुमले की शकल हम तब देंगे जब अलफाज आते होंगे तो जब अलफाज ही नहीं आते तो हम इसको जुमले की शकल कैसे दे सकते हैं तो ये चीज़ आपने जहिन में रखनी है कि जो अगला step है वो पिछले step से linked है अगर पिछला step नहीं आता तो आप किसी सूरत भी अगले step की तरफ नहीं जा सकते हैं So guys, सबसे पहली चीज़ कि आपको letters आने चाहिए जो कि almost हम में से almost हम सबको आते हैं दूसरा step है words, words भी बहुत से students को आते हैं और बहुत से words मैं खुद भी आपको सिखाऊंगा अब words के बाद तीसरा step होगा sentence making और ये चीज़ इन्शाला मैं आपको सिखाऊंगा अब जब sentence making आप सीख जाएंगे तो उसके बाद automatically speech या paragraph की शकल इहत्यार कर लेगा जब आप different sentences को एक paragraph की सूरत में लिखेंगे तो वो automatically speech की शकल या paragraph की शकल इहत्यार कर लेगा चलें guys सबसे पहले आगास करते हैं कुछ अलफास सीखने से और अलफास के बाद फिर हम जुम्रू की तरफ जाएंगे तो सबसे पहला जो लफज हैं हमारे पास वो है मैं मैं की इंगलिश होती है I उसके बाद है हम हम की इंगलिश होती है we उसके बाद तुम या आप तुम या आप की इंगलिश होती है you इसके बाद है वो यानि के वो ज्यादा लोग वो लड़के भी हो सकते हैं वो लड़कियां भी हो सकते हैं और mix भी हो सकते हैं यानि के वो जमा they वो एक लड़का यानि कि जब कोई single मर्द है या कोई single आदमी है या कोई लड़का है तो उसके लिए हम इस्तमाल करेंगे he वो एक लड़की अगर वो अकेली लड़की होगी या ओरत होगी तो उसके लिए she और ye, ye के लिए it इसके बाद है मुझे मुझे की इंगलिश है मी हमे हमे की इंगलिश है अस तुम्हे या आपको इसकी इंगलिश है उन्हे यानि के उन ज्यादा को दम उसे यानि के उसे के लड़के को हिम और उसे यानि के उसे के लड़की को हर तो लब्स है जाना, जाना की इंग्लिश है, go, आना, come, काम करना, work, खरीदना, buy, देखना, watch, सुनना, listen, बोलना, speak, पड़ना, read, लिखना, write, पहनना, wear, खाना, eat, बताना, tell, पूछना, ask, पकाना, cook. So guys, ये चएक अलफाज हैं, जो कि मैं आपको बहुत कम से, but ये basically हमने, क्जोए अपनी कلاस का अगास करना है, तो अपनी कलास का अगास करने के लिए ये अलफाज हमारे लिए बहुत है, आपने ये अलफाज तैयार करने हैं जब आप ये अलफाज तैयार कर लेंगे तो इंशालला कल हम अगले स्टेप पे जा पाएंगे जो के हमारा अगला स्टेप है जुम्ला बनाना संटेंस मेकिंग जब ये हमारे पस अलफाज होंगे तो तब हम जुम्ले बना पाएंगे आज का काम यहीं पे खत्म करते हैं इंशालला जिन के रही तो आप लोगों के साथ अगली क्लास में मुलाकात होगी अपना ह्याल लखिएगा अल्ला निके बान